Retinol retinol retinol, भाई आजकल तो हर तरफ से यही सुनने को मिल रहा है कि अगर आपकी एज 20 या 25 अबव हो गई है और अगर आप 30 अबव हो गए हैं और अब तक आपने retinol यूज़ करना शुरू नहीं किया है तो आपकी स्किन का कितना बड़ा नुकसान हो रहा है। काफ़ी लोग तो अब तक परेशान हैं कि भाई आखिर ये retinol की अचानक से इतनी ज़्यादा हाइप क्यों हो गई है। जैसे कुछ साल पहले तक खूबसूरती के लिए फेयरनेस क्रीम्स और लक्स साबुन के एड्स चला करते थे, उसी तरीके से भाई अब ज़माना आ गया है सीरम्स का। पहले जो फॉर्मूलेशंस विदाउट डर्मेटोलॉजिस्ट प्रिस्क्रिप्शन हमें नहीं मिला करते थे, अब आप देख रहे होंगे कि बहुत आराम से वो सारे इंग्रेडिएंट्स आपको लोकल मार्केट में विदाउट प्रिस्क्रिप्शन मिल जाते हैं। उसका रीज़न ये है भाई कि कुछ साल पहले तक जो फेयरनेस क्रीम्स लोग कंटिन्यूसली यूज़ कर रहे थे गोरा होने के लिए, उसके फ़ायदे कम और नुकसानात ज़्यादा हो गए, इसलिए लोगों ने उन फेयरनेस क्रीम से शिफ्ट किया सीरम्स पर। तो जी अब डायरेक्ट retinol पर आ जाते हैं कि आखिर ये retinol है क्या। अगर मैं आपको बहुत ही आसान अल्फाजों में समझाऊं तो retinol एक तरह का विटामिन ए है जो बहुत सारी क्रीम्स, लोशन और सीरम्स में इस्तेमाल किया जाता है। Retinol हेल्प करता है आपकी स्किन में सेल्स की प्रोडक्शन को बढ़ाने में, आपके पोर्स को अनक्लॉग करने में, आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करके उसे डेड स्किन हटाने में और साथ ही कोलेजन की प्रोडक्शन को बढ़ाता है जो इनडायरेक्टली हेल्प करता है आपके चेहरे से रिंकल्स, फाइन लाइन और एजिंग की साइंस को ख़त्म करने में। और इन दी एंड आपको मिलती है फ्रेश लुकिंग यंगर स्किन। अब ये सारे फ़ायदे सुनकर आप सोच रहे होंगे कि वाह भाई retinol तो बड़ी कमाल की चीज़ है। तो भाई अगर मैं आपको बताऊं तो वाकई में retinol बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है अगर आपको इसका सही तरीके से इस्तेमाल करना आ जाए। Retinol एक टेक्निकल इंग्रेडिएंट है, जहां इसके बेशुमार फ़ायदे हैं वहां अगर आपको इसका सही तरीके से इस्तेमाल करना नहीं आया तो इसके बहुत ज़्यादा नुकसानात भी हैं और ये आपकी स्किन को तबाह बर्बाद भी कर सकता है। भाई मैं आपको डरा नहीं रही, बल्कि इस वीडियो में मैं आपको यही सारी चीज़ें बताऊंगी कि अगर आप चाह रहे हैं कि retinol को अपनी स्किन केयर रूटीन में इंक्लूड करें तो क्या-क्या वो बातें हैं या क्या-क्या वो मिस्टेक्स हैं जो आपको बिल्कुल भी नहीं करनी। और अगर आप retinol ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं तो देख लें कि कहीं आप ये सारी गलतियां तो नहीं कर रहे। Retinol क्योंकि एक तरह का एसिड है, इसलिए आपने इस बात का ख्याल रखना है कि आपने इसे दिन में इस्तेमाल नहीं करना। अगर आप retinol दिन में इस्तेमाल करके घूमेंगे या you know सूरज की रोशनी में घूमेंगे तो आपको इसका फ़ायदा होने के बजाय उल्टा नुकसान होने लगेगा, इससे आपकी स्किन डैमेज होने लगेगी। सो भाई retinol का ये रूल है कि आपने कभी भी इसे सूरज की रोशनी में या दिन की रोशनी में अप्लाई नहीं करना, आपने इसे सिर्फ रात सोने से पहले ही अप्लाई करना है ताकि आपको इसके बेस्ट रिजल्ट्स मिल पाएँ।
तो भाई अगर आप retinol प्रॉपरली रात में तो यूज़ कर रहे हैं लेकिन दिन में आप सन ब्लॉक का इस्तेमाल नहीं कर रहे, यानी चाहे आप घर में हों या चाहे घर से बाहर जा रहे हों, अगर आप retinol यूज़ कर रहे हैं रात में तो दिन में आपको सन ब्लॉक का इस्तेमाल ज़रूर करना है। अगर आप सन ब्लॉक का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो सबसे पहली चीज़ जो आपकी स्किन फेस करेगी वो है जी टैनिंग। फिर भाई आप सोचेंगे कि retinol का फ़ायदा होने के बजाय ये क्या हो गया, मेरी स्किन तो डल होने लगी है। उसका रीज़न यही है कि आप रात में retinol के साथ दिन में एक अच्छे से एस पी एफ फिफ्टी अबव वाले सनब्लॉक का इस्तेमाल करें। अगर आप बहुत ज़्यादा दानेदार या you know grainy particles वाले फेस वॉश या स्क्रब का रेगुलरली इस्तेमाल करते हैं जो बहुत ज़्यादा केमिकल लोडेड होते हैं और you know जो आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करते हैं, अगर आप इस तरह का कोई फेस क्लेंज़र या स्क्रब यूज़ करते हैं तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं retinol के साथ कि वो आपकी स्किन को ओवर ड्राई कर दें। तो भाई A H A and B H A loaded जो एक्सफोलिएटर्स होते हैं retinol के साथ आपको बिल्कुल भी उन्हें इस्तेमाल नहीं करना। तो भाई अगर आसान अल्फाजों में मैं आपको समझाऊं तो जब भी रोज़ रात सोने से पहले आप अपने चेहरे पर retinol अप्लाई करेंगे तो उससे पहले ज़रूरी है कि आप अपने चेहरे को अच्छे से क्लीन कर लें। तो चेहरा क्लीन करने के लिए ज़रूरी है कि आप कोई माइल्ड क्लेंज़र या mild you know face wash इस्तेमाल करें जो आपकी स्किन के पीएच लेवल को मेंटेन रखे, जिससे जब आप retinol अप्लाई करें तो आपको ओवर ड्राइनेस या इरिटेशन महसूस ना हो। जैसे कि hyaluronicacid के बारे में कहा जाता है कि हम उसे डैम्प स्किन पर जब अप्लाई करते हैं तब वो अच्छे से वर्क करता है, लेकिन retinol के साथ ये केस नहीं होता। Retinol कभी भी आप डैम्प स्किन पर अप्लाई नहीं करते। Retinol कभी भी पानी के साथ कांटेक्ट में आकर अच्छे से वर्क नहीं करता है। इसलिए जब भी आप retinol अप्लाई करें मेक श्योर करें कि आप अपने चेहरे को अच्छे से वॉश करें, उसके बाद अच्छे से ड्राई करें और फिर retinol लगाकर आराम से सो जाएं। Retinol के केस में लेस इज़ मोर। जी हाँ, retinol आपको भर भर कर अपने चेहरे पर you know किसी मॉइस्चराइज़र या किसी सनस्क्रीन की तरह अप्लाई नहीं करना है। आपने सिर्फ एक पी साइज़ यानी इतनी क्वांटिटी लेनी है, उसके बाद अपने चेहरे पर पूरी डॉटिंग करके और इसे हल्का सा you know रब करके अप्लाई करना है। बहुत ज़्यादा रगड़ना भी नहीं है और ना डैप डैप करना है। You know इसका एक प्रोसीजर है कि आपने सिंपली बस इस तरीके से लगा के छोड़ देना है। जब भी कोई नया स्किन केयर प्रोडक्ट आप अपनी स्किन केयर रूटीन में ऐड करते हैं तो उसे आपकी स्किन के साथ एडजस्ट होने में थोड़ा बहुत वक्त ज़रूर लगता है। जैसे एक क्लास सिक्स का बच्चा डायरेक्टली क्लास टेंथ में नहीं पहुंच सकता, उसे डिफरेंट लेवल्स पार करके ही अपनी मंजिल तक पहुंचना होता है।
इसी तरह retinol भी आप रोज़ अप्लाई नहीं कर सकते। इनिशियली शुरू में आपको इसे हफ़्ते में सिर्फ दो बार इस्तेमाल करना है। अगर आप चाहें तो एक बार भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर तीन या चार हफ्ते गुजर जाने के बाद आप इसे हफ़्ते में तीन बार भी कर सकते हैं, या फिर अगर आप एक बार कर रहे थे तो दो बार भी कर सकते हैं। सो भाई जब आप retinol यूज़ करते करते थोड़े पुराने हो जाएं और आपकी स्किन यूज़ टू होने लगे, retinol को अडेप्ट करने लगे, तो आप इसे एवरी ऑल्टरनेट नाइट अप्लाई कर सकते हैं। रोज़ आपने अप्लाई नहीं करना, उससे आपकी स्किन डैमेज हो सकती है, आपको उसके साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि retinol आपकी स्किन के साथ एडजस्ट हो। Retinol क्योंकि एक तरह का एक्टिव इंग्रेडिएंट है, इसलिए इसके कुछ दिन के इस्तेमाल के बाद ही आप देखेंगे कि आपकी स्किन पर टाइटनेस फील होने लगी है, आपको you know peeling होने लगी है, रेडनेस होने लगी है, ये सारी चीज़ें आपको महसूस होने लगेंगी। तो भाई इस पॉइंट पे आपने घबराना नहीं है और retinol का इस्तेमाल छोड़ना नहीं है। तो भाई इस पॉइंट पर अक्सर लोग घबरा जाते हैं कि retinol तो हमारी स्किन को ख़राब कर रहा है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। इस वक्त आपकी स्किन एडजस्टिंग फ़ेज़ में होती है, इसलिए ये सारी चीज़ें होने लगती हैं। अगर आप कंटिन्यूसली और कंसिस्टेंटली retinol को यूज़ करेंगे तो आपकी ये सारी प्रॉब्लम्स आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने लगेंगी। तो भाई अगर आप retinol यूज़ कर रहे हैं और आपको थोड़ी बहुत you know ये सारी सेंसिटिविटी की प्रॉब्लम्स हो रही हैं तो आपने घबराना नहीं है। थोड़ा टाइम कंटिन्यूसली इसे यूज़ करें, आहिस्ता आहिस्ता retinol जब आपकी स्किन के साथ एडजस्ट होने लगेगा तो खुद ही ये सारी चीज़ें ख़त्म होने लगेंगी। तो जी यहाँ मैं आपको एक रियलिटी बता दूँ कि retinol कोई you know जादुई और मैजिकल चीज़ नहीं है जो रातों रात आपकी स्किन को अच्छा कर देगी। इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप पेशेंस रखें और कंसिस्टेंटली इसे यूज़ करें। कभी कभी महीनों में आपको रिज़ल्ट नज़र आना शुरू होता है और कभी कभी साल भी लग जाते हैं। तो retinol इस्तेमाल आपको कंटिन्यूसली करना पड़ेगा अगर आपको इसके लॉन्ग टर्म और लॉन्ग लास्टिंग रिजल्ट्स देखने हैं। यहाँ मैं आपको एक डिस्क्लेमर दे दूँ और वो डिस्क्लेमर ये है कि अगर आप प्रेगनेंट हैं या फिर अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराती हैं तो आपने retinol का इस्तेमाल नहीं करना। प्लीज़ retinol से दूर रहिएगा अगर आप प्रेग्नेंट हैं और अपने बच्चे को फीड कराती हैं। Retinol क्योंकि एक तरह का एसिडिक और एक्टिव इंग्रेडिएंट है, इसलिए अगर आप retinol अपनी स्किन पर अप्लाई कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि एक अच्छा सा मॉइस्चराइज़र उसके ऊपर लगाएं और retinol के जितने भी बेनिफिट्स हैं उसको अपनी स्किन में लॉक कर लें। तो भाई तरीका ये है कि आपने चेहरे को धोकर retinol को पी साइज़ अप्लाई किया, उसके बाद थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र लेकर retinol के ऊपर अप्लाई कर दिया। तो भाई सबसे बड़ी गलती जो हम अक्सर करते हैं वो ये है कि हम जो भी नया स्किन केयर प्रोडक्ट होता है उसे डायरेक्टली अपने चेहरे पर अप्लाई करना शुरू कर देते हैं और हम पैच टेस्ट नहीं करते। जी हाँ, मैं अपनी हर वीडियो में पैच टेस्ट पर बहुत ज़्यादा ज़ोर देती हूँ। उसका रीज़न ये है कि अगर कोई चीज़ मुझे बहुत अच्छे से सूट कर रही है और मैं आपको रेकमेंड कर रही हूँ तो ज़रूरी नहीं है कि आपकी स्किन को भी वो इतने ही अच्छे से सूट करे या उस पर रिएक्ट ना करे, क्योंकि हम सब की स्किन अलग होती है। इसलिए ज़रूरी होता है कि कोई भी प्रोडक्ट हम इस्तेमाल करना शुरू करें रेगुलरली तो एक से दो दिन उसका पैच टेस्ट कर लें। retinol क्योंकि एक एक्टिव इंग्रेडिएंट है और थोड़ा सा you know acidic ingredient है, इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि retinol का आप पैच टेस्ट करें। और साथ ही अगर आप कोई सनस्क्रीन या लोशन या जो भी मॉइस्चराइज़र आप यूज़ कर रहे हैं उसका भी पैच टेस्ट करें ताकि आप पर्जिंग से बच सकें। अब आप सोच रहे होंगे पर्जिंग क्या होती है, तो भाई ये होती है पर्जिंग। सो भाई ये थी वो गलतियाँ जो आपने retinol यूज़ करते हुए बिल्कुल भी नहीं करनी। साथ ही retinol इस्तेमाल करना आप जब भी शुरू करें उसे बहुत ज़्यादा you know light concentration के साथ शुरू करें। आइडियली 0.25% को कंसिडर किया जाता है as a starter, as a beginner, अगर बहुत सारे प्रोडक्ट्स आपकी स्किन पर सूट कर जाते हैं। लेकिन इन केस आपकी स्किन इतनी जल्दी अडेप्ट नहीं करती, आपको चीज़ें जल्दी सूट नहीं करती, तो आप कम से कम 0.01% तक जा सकते हैं retinol को एज अ बिगनर इस्तेमाल करते हुए। चलें जी, इसी के साथ करती हूँ वीडियो को एंड। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मेरी वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।